अग्ला टोपीक है गैंचेहनली जल्सिस युमगभ जल्न यहापर हम सोत करें दिए कि मेल और फिमेल बोडी में किस प्रकार से गैंच करने हो वह मुता है दो प्रोसे सुछती है मेल में अलग एहलाती है फिमेल में अलग एक है स्परवेटो जल्सिस यह होती है, oogenesis मेल में, इस परंगा निर्माण होना, spermatoogenesis कहलता है, शुक्रजनं कहते हैं और फिमेल में, अंध जन्माण होना, oogenesis कहलता है, जिसे अंड जननी ठीक है, तो धानक एक आप formation of sperm by testes in male male में testes के द्वाला sperm का जो दिर्मार दोना है उसे spermatogenesis कहते ही है जब कि formation of ovum by ovary in female जिसको जो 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 female में मादा में ovary दोला ovum का निर्मार जोना urgenic या अन्डेजनल कहलाता है अब हुँ बात करें कि आखेरी इस पर्मेत्र जंस लोगे घिंस कि प्रेंगसिस किस प्रख अधिए इस प्रज्त है किस प्रकाद से होता है देखिए इसके पहले मैंने आप mês 거 बताया था जब टेस्टी से बारे बता रहे तिए तो हाँ यूसके अंदर एक मेंड जन्छ दी और दूसरी सर्टोली सर्टूली तो इस पर का जो फॉर्मेशन होता हूं बेल जर्ब सर्ट से होता हूं और सर्टोली सर्ट क्या करती थी उनको भोजर प्रवाइब करती थी तो लिख रहे हैं, इस पर मेटोगोनियम की जो सेल होती है, इस पर मेटोगोनियम, जिसे हम जल्ग सेल की कह रहे हैं, यह इसी बात करों मेट जल्ग सेल की, यह सेल क्या होती है, लगाता है, डिवाइड करते रहती है, इसके तर माइटोसस डिलिजन होता है, कहुंसा डिलिजन होता है माइट्रोसिस मतला समसूत्री की वाजन होता है इसके बारे मैंने आपको प्लास 11 में सेल डिवीजन पर बताया था माइट्रोसिस डिवीजन करके स्परमेटोगोरियम अपनी संख्या को लगातार बढ़ाते हैं यानि कि spermatogonium, mitosis division के दौरा, spermatogonium के बनाती है spermatogonium, यहाँ पर मैंने gonium लिखा, यह gonia लिखा, यह singular है और यह plural है, यह देहां दीजे, बस अना है लेकिन कुछ में थोड़ा सा चेंजमेंट हो जाता है, वो spermatogonium, mitosis division के दौरा, spermatogonium ना बना करके primary spermatogonium बना लेता है, जिसके अदर गुरसूत्रों की संजया 46 भी आती है, अभी इसके अदर गुरसूत्रों 46 है, अब यहाँ पी क्या होगा, मियोसिस स्टार्ट होगा, अर्ध गुरसूत्री स्टार्ट होगा, मियोसिस फर्स्ट, मियोसिस फर्स्ट जब होता है, primary spermatogonium, secondary spermatogonium में कर्णवर्ण हो जाता है, जिसके अदर गुरसूत्रों की संजया आधी हो जाती है, 23 हो जाती है, और कितने नमबर बनते हैं, 2, primary spermatogonium मियोसिस फर्स के लारा, दो secondary spermatogonium करता है, इसके बाद मियोसिस स्टार्ट की प्रक्रिया होती है, मियोसिस स्ट से secondary spermatogonium में कर्णवर्ण हो जाती है, जिनकी संख्या 4 होती है, और गुरसूत्रों की संख्या अभी 23 होती है, क्योंकि मैंने आपको पताया था, जब कोश्का इवाज़त पढ़ा रहती है, कि मियोसिस स्ट में कुरसूत्रों की संख्या आधी हो जाती है, और एक कोश्का से दो कोश्का का निर्माणता है, प्र जब भी और से सकेंड होता है तो वह सुत्रक सख्या उतनी रहती है लेकिन दो से चार पॉश्ञ भी जाती है यह बाद क्लास रहा नहीं पताय गेँ था इसके बाद बनेरे स्पर्मेंटिड आगे चलकर स्पर्म में कनवर्ण हो जाते हैं इस पर्मियो जर्शिस कह राता है जब कि इस पर्मेटोगोनियम से कि स्पर्म का बना स्पर्मछुम equivalent दोनों तरह थोड़े से difference है कि नामस ध्याद केगा आगे कि स्पर्म का structure कि स् पकार Спॉर्म करती है तो देखिए स्पर्म में तिन पार्ट का यहलाते हैं एक उसका head होता है दूसर्य उसकी neck होती है छोड़ासा आगे चलके मिडिल लेंग ला और इसके बाद टेंग यह बाद जो पार्ट है हैड कहते हैं यह बीच वाला पार्ट निक बड़ा बड़ा यह पार्ट मिडिल पार्ड कądista मिडिल लेंग यह पार्ड कि रहोंके से लास्त पनी की रिवाँ धेड फूच हेड के ऊपर यहाँ पर अक्रोस्वम पायाँ पार्ट एक्रोस्वम करता क्या है पाइब करता है जब ऑवं से मिलता है तो ओवं की से मो उसकी बाहरी दिवार होते ुसको भेदने का 생겼ि काम करता है पैंटरेट करता है क्योंकि इस पंड़ को उसके अंदर जानता है जाना है Centriole का काम होता है? Centriole का काम होता है जब ovum यानि अंड कोश्का जब एम्बला में रहती है तो वहाँ पर उस ovum को help के लिए वहाँ पर Centriole पाय जाता है इसका क्या काम होता है? जब आपको fertilization बताएंगे तो वहाँ पर इसके बारे में बताया जाएगे पर पाया जाता है इस पर मैं उसको चलना फिरना है motile गति दिखानी है तो energy का शक्ता होगी और micro bond का पावर नवस करते हैं तो micro bond का करते हैं इसको energy supply करते हैं इसके बार का part है tail tail क्या करते हैं tail इसको motile motion में रखने के लिए help करते हैं अब हम बात करेंगे कि मेल में sperm के formation में कौन-कौन से हार्मोन जिम में दोर रहती है मैं इसका शक्राटा रहा हूँ कौन-कौन से हार्मोन होते है जो sperm को बनने के लिए अगर हम आग पर हमारे शरीर में एक हाइपो थेर्मस ग्लैंड पाई आती है यह हाइपो थेर्मस ग्लैंड एक हार्मोन का शिक्रेशन करती है जिसे हम कहते हैं गौनेलो टॉपिन रिलीजिंग हार्मोन शौर्ड हम इसे बोलते हैं जी एन आर एज हाइपो थेर्मस से निकला हुआ यह हार्मोन गौनेलो ट्रॉप्न रिलीजिंग हार्मोन यह हार्मोन एंटीर्यर रिप्यूट्री ग्लैंड रिप्यूश करती पर कमांड करता है वहां से दो प्रकार की हार्मोन रिलीज होते हैं पहला हार्मोन है FSH और दूसरा हार्मोन है LH FSH हार्मोन क्या होता है इसको पुरा नाम दिया जाता है Falkylt Stimulating हार्मोन उसे वक्ते रिप्युलाई सिखार Falkylt Stimulating हार्मोन होता है यह Sertoli Cell पर जाएट अपना वर्क करता है Sertoli Cell Sertoli Cell का क्या काम था Sertoli Cell का काम था कि बनने वाले इस पर Nutrition Provider बनने वाले इस पर Nutrition Provider पर इसका पोशब करी तो FSH हार्मोन होता है Sertoli Cell पर वर्क करता है और यह क्या करता है यह इस पर के Formation की प्रक्रिया को बढ़ा देता है दूसरा हार्मोन है यह यह इस पर करता है विछली बार मैंने इसके बार नहीं पालाया था प्रधार नहीं दीजे होती क्या है दो SFD के बीच की जो कूश्काय होती थी यहां पर बीच में एक सल पाई जाती थी उसे हमने तुरह मैं रैडी से नहीं हा पीटए है से कांप यह हम कि हारोन का साव रहत Lahat पय斯 ऐसे का स्राट करता है इसको मैंने बताए यह नहीं से मैंने अता है में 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 आपके करेक्टर को डेवलक करता है याए या में चिद्दे इसके सटरें करेक्टर Gateway करे Lewis एक बाद जिस समझ लेते हैं, इस्परमेटोजेसी जिसके दर इस्पर्ण का फॉर्मेशन हो रहा है, क्या होता है, हमारे इस टेश्टिस में जो सेमिफिनेश्टी भूल था, उसके दर वेल जर्मसल पाई जा रही थी, जिसे हमने इस्परमेटोगोनियम काहा है, जर्मसल है, यह लगातार माइटोसी हम सुट्री महाज़क के दौरा अपनी संथ्या को बढा रही है, दो दो से चाह चाह से अब का से बढ़ रही है, लेकिन कुछ इस्परमेटोगोनियम नहीं, माइटोसिस के दोगा, यह इस्परमेटोब गुनिया में ना करवड़ होकर के, प्रैमरी स्परमेटोसाइट में करवड़ दो है, जिस माइटोसिज दिलिया चल रहा है, बोड़ से उतोर की संक्या सेल रहेगी, यहां भी 46 है, इसके बाद, मियोंसिज डिपिजन स्टार्ट हो और उस्थो उत्रों के संधिया प्रटी त्रहे लेती है, अब स्परमैटर्ट का स्टार्थ में करवड होना इस्पर मियोंजमस कहलाता है, अपने पार तो कॉन-कॉन से हार्मेट हमारे पहां से दो हार्मोन का स्क्रीशन होता है, FSH, Folli-Gate Stimulating Hormon, और LH, Lip-Lyteleizing Harmon. FSH क्या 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 है? सच्छों इसे पर काम करता है, और तोह से इस्पर्म की फार्मिशन के फक्रिया को तेजे से बढ़ा लेता है, यानि इस्पर्म जाता से जाता क्या है. ही लिप्लाइजिक हार्वन किया करते है री छर्षी लेकीषल करता है जया से तेस्टेस्ट्रोन नी कलत最 खतने हैं और में कल गडenda कुण करेए थी कि अफर एक मत्रीय रखें की हर एक इस्कलनवी एजैक्रेशन मतलब में जब हमारे पॉडी से इसपंग बाहर आता है तो लगबार 200 से 300 मिलियन इसपंग बाहर आता हैं लेकिन अब बात यह होती है कि हम कैसे बताइगी कि इसपंग मारे मतलब की कि इथ को रिख लगवार्य लगवत करा निंदर जो इतल से वह सबंदर मतलब कि अगए घाव चार्ईज कर स्पर्म की कटी ठीठा रहेकि अच्छी रहेots और 40% स्पर्म की, 40% स्पर्म की जो इस्ट्रक्चर है, यदि वो सही रहेगा, तो वहाँ पर वो इस्पर्म फेटलाइजेशन के लिए तयार रहेगा है, यहां दीज़ेगा, हर एक जन्रेशन में लगए 200-300 मिले इस्पर्म बाहर आते हैं, जिसके 60% स्पर्म की गपी ठीक होन से ही, तभी एक बड़ लाजिशन की पड़िया हो पहेगा, जिने ठीक है, आगे हम बात रहें के उल जन्सिस के बारे को, थैंक्यों